दोस्तों, अगर आप लोग YouTube पे काम करते हो और अपने फ़ोन से वीडियोस को एडिट करते हो और फ़ोन से ही आप लोग अपने थंबनेल को भी बनाते हो तो आप लोग गाइस कभी भी अपने फ़ोन को android 13 पर अपडेट नहीं करना, क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा बग्स है और आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ हो सकती है। ना ही आप अपने वीडियोज़ को एडिट कर पाओगे, ना ही अपने फ़ोन से आप अपने थंबनेल को बना पाओगे। तो गाइज़ ऐसे ही मेरे साथ हुआ था, आप लोग कभी भी अपने फ़ोन को android 13 पर अपडेट मत करना। और अगर आप लोग अपने फ़ोन को android 13 पर अपडेट कर लिए हो तो इन सारे प्रॉब्लम्स को आप लोग कैसे सॉल्व करते हो, सारा चीज़ मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो आप लोग गाइज इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, जो पहला प्रॉब्लम आ रहा है वो आ रहा है pixellab एप्लीकेशन के अंदर। जब आप थंबनेल बनाने के लिए जाते हो गाइज तो वहाँ पे सारा कुछ काम करता है और कुछ कुछ जो फंक्शन है वो काम नहीं कर रहा है। जैसे कि गाइज अगर आप लोग जाते हो pixellab में और कोई भी फोटो को ऐड करते हो या फिर टेक्स्ट को ऐड करते हो और उसमें शैडो अगर अप्लाई करते हो तो वहाँ पे शैडो वाला जो ऑप्शन है वो काम नहीं कर रहा है। और आप लोग समझ सकते हो गाइस, बिना शैडो का आपका जो थंबनेल है वो आधा अधूरा रह जाता है। बिना थंबनेल, बिना शैडो का आपका जो थंबनेल है वो बिल्कुल भी अच्छा देखने में नहीं लगता है। इसीलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आप लोग कभी भी अपने फ़ोन को android 13 पर अपडेट मत करना। और गाइस जो दूसरी प्रॉब्लम आ रही है वो kinemaster के अंदर आ रही है। जब भी आप kinemaster को ओपन करते हो तो आपका kinemaster जो है वो ओपन नहीं हो रहा है। जैसे मैं गाइस मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया था और मैं वीडियोस को एडिट नहीं कर पा रहा था। तो ऐसे में मैंने क्या किया गाइस, काफ़ी सारे वीडियोस देखे, काफ़ी सारे रिसर्च किया। रिसर्च करने के बाद मुझे एक ऐसा एप्लीकेशन मिल गया kinemaster का जो भी वर्क कर रहा है। तो गाइस आप लोग के साथ भी अगर ऐसा वाला प्रॉब्लम आ रहा है कि kinemaster आपका फ़ोन में वर्क नहीं कर रहा है, अगर आपने अपने फ़ोन को android 13 में अपडेट कर लिया है, तो गाइज आप लोग को जो kinemaster का लिंक है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो गाइज अगर आप लोग kinemaster को डाउनलोड करना चाहते हो अपने android 13 के लिए तो आप लोग जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हो। गाइज तीसरा प्रॉब्लम आप लोग के सामने आएगा गाइज कि जिप फाइल जो है android 13 में अच्छे से वर्क नहीं करता। अगर आप लोग उसको एक्सट्रैक्ट करते हो तो वो एक्सट्रैक्ट नहीं होता है। तो यूट्यूबरों के लिए काफ़ी सारे जो फाइल होते हैं वो जिप फाइल में डाउनलोड करते हैं। कई कई सारे चीज़ अपना जो प्रोजेक्ट होता है वो सारी चीज़ों को कहीं कहीं से डाउनलोड करते हैं तो वो जिप फाइल में होता है। तो उसको अगर आप एक्सट्रैक्ट ही नहीं कर पाओगे तो आप उसका यूज़ भी नहीं कर पाओगे। तो ये भी प्रॉब्लम गाइज android 13 में आ रहा है। दोस्तों आप लोग को android 13 में एक और प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है कि कई सारे जो एप्लीकेशन है, जैसा कि आप लोग यूट्यूबर हो तो आप लोग काफ़ी सारे एप्लीकेशन ऐसे ही यूज़ करते होंगे जो कि पेड होगा, लेकिन आप लोग ऐसे ही कहीं ना कहीं से डाउनलोड करके आप लोग यूज़ करते हो। तो गाइज वो सारे एप्लीकेशन आपका जो android 13 में है वो सारे ओपन नहीं होते, क्रैश हो जाते हैं। तो ये भी प्रॉब्लम गाइज आप लोग को android 13 में देखने को मिल जाता है। तो गाइज आप लोग को मैं बार बार से बोल रहा हूँ कि आप लोग android 13 में अपने फ़ोन को कभी भी अपडेट मत करना, नहीं तो आपको काफ़ी सारा प्रॉब्लम हो सकता है। तो गाइज मुझे ये सारे प्रॉब्लम हुआ इसीलिए मैं आप लोग के साथ शेयर कर दिया, सोचा कि आप लोग को भी ये प्रॉब्लम ना हो जाए इसीलिए मैं आपको ये अपडेट दे देता हूँ। तो गाइज आप लोग के लिए बस यही एक छोटा सा अपडेट था जो कि मैंने आप लोग को बता दिया।